रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, welcome to my YouTube channel. Pedagogy notes जो fpsc lecturer jobs के हवाले से हमने स्टार्ट किया हुआ है, तो pedagogy के चार टॉपिक्स आपको दिए गए हैं fpsc की तरफ से: teaching techniques and methodologies, classroom management and discipline, testing and evaluation और ब्लूम्स टेक्सानोमी। तो टेस्टिंग एंड एवेल्यूएशन और ब्लूम्स टेक्सानोमी ये दो हमारे टॉपिक्स कंप्लीट हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसको हमने बड़ी डिटेल से पढ़ लिया है। आज हमने नया टॉपिक स्टार्ट करना है, classroom management and discipline. ये आपका बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ये इस हवाले से इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो classroom management and discipline है, यहीं से आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर भी होना है। जो ख़ास तौर पे बच्चे हैं vice principal की पोस्ट वाले fpsc के और लेक्चरर सीट्स के हवाले से जो भी हैं, वो सभी बच्चे ये आप नोट फरमा लें कि classroom management और discipline और साथ जो टीचिंग टेक्निक्स हैं, मीन के जो आपके दो टॉपिक्स रह गए हैं, यहाँ से आपका डिस्क्रिप्टिव पार्ट बहुत ज़्यादा आना है, इसलिए आपने इसको डिटेल से पढ़ना है। बाकी जो टेस्ट एंड एवेल्यूएशन और ब्लूम्स टेक्सोनॉमी था वो मैंने आपको बताया था कि वो आपने ऑब्जेक्टिव के लिहाज से उसको तैयार करना है, mcqs उसमें काफ़ी ज़्यादा आते हैं। तो classroom management और discipline के हवाले से आपका जो है ना डिस्क्रिप्टिव में इसमें काफ़ी ज़्यादा आपका आना है, ठीक है, इसलिए इसको आपने डिटेल से पढ़ना है। तो चलते हैं वाइट बोर्ड की तरफ। तो classroom management and discipline, तो इसमें दो लफ्ज़ यूज़ किए गए हैं जी, classroom management और discipline. तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जी management और discipline में क्या फ़र्क है। Management और discipline दो वर्ड यूज़ किए गए हैं जी। तो और ऊपर जो वर्ड इसमें, इसमें दोनों का जो इकट्ठा वर्ड है वो है जी classroom. Classroom की management और discipline आपने किस तरह मेंटेन करना है। तो management क्या होती है और discipline क्या होता है। Management ये है जी, जो भी क्लासरूम के रूल्स आप उसमें क्लासरूम में सेट करते हैं, क्लासरूम के नॉर्म्स आप करते हैं, क्लासरूम का एटमॉस्फेयर लर्निंग बनाने के लिए जो भी आप उस वहाँ पे काम करते हैं, स्ट्रेटजी यूज़ करते हैं, जो भी आप मेथडोलॉजी यूज़ करते हैं, जो भी आप टीचिंग टेक्निक्स यूज़ करते हैं, मीन्स के क्लासरूम को कंट्रोल करने के लिए जो भी तरीका आप अडाप्ट करते हैं एज ए टीचर, वो सारी की सारी आपकी management है। वो सारी की सारी क्या है जी, क्लासरूम की management है। और जो discipline है वो है जी आपके ने जो management के लिए जो रूल्स आपने बनाए हैं अपनी क्लास को चलाने के लिए, उन रूल्स पे अमल दरामद करवाना, इम्प्लीमेंटेशन करवाना, वो आपका discipline है। मीन्स के जो भी क्लासरूम के नॉर्म्स आपके हैं, जो भी क्लासरूम के रूल्स हैं, जो भी आपकी स्ट्रेटजी है, उसको जो बच्चा फुलफ़िल नहीं करता, जो उस पर अमल नहीं करता, जो भी लर्नर है, जो भी एस्पायरेंट है, जो भी स्टूडेंट है, तो उसके ख़िलाफ़ आपने एक्शन भी करना है, ठीक है जी। उसमें उस उस बच्चे को कोई पेनाल्टी भी हो सकती है। तो आपने सुना होगा आमतौर पे जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में जो भी बंदा अपनी जॉब के हवाले से कोई स्लैकनेस करता है ना, उसके ख़िलाफ़ डिसिप्लिनरी एक्शन होता है। मीन्स या अभी आपने देखा होगा आर्मी में कुछ ऑफिसर्स के ख़िलाफ़ जब कोई भी रिपोर्ट होती है ना, कोई भी उनके एक्शन लेना होता है, तो उसको क्या कहते हैं, डिसिप्लिनरी एक्शन हुआ है। मीन्स के जो भी management थी, जो भी रूल्स थे उस डिपार्टमेंट के, उन रूल्स को जिस बंदे ने फुलफिल नहीं किया, तोड़ा है, उसके ख़िलाफ़ जो डिसिप्लिनरी एक्शन होता है, ठीक है जी। तो classroom management and discipline के हवाले से दो वर्ड्स थे आपके, Management वो है कि आपने क्लास के अंदर जो रूल्स बनाने हैं और डिसिप्लिन ये है कि उनके ऊपर आपने अमल करवाना है, जो लोग अमल नहीं करते उनके खिलाफ आपने एक्शन करना है, उनको पेनल्टी होनी है। ये तो आपका होगा जी आपका वर्ड जो है ना classroom management और discipline. अब आपने जो आप हमारा जो टॉपिक है इसमें fpsc ने आपको पूरा टॉपिक जो ऐड किया हुआ है, तो इसके हवाले से हमने कौन कौन से इसके जो सब टॉपिक्स हैं वो हमने कौन कौन से पढ़ने हैं। इंशाअल्लाह ताला ये आठ से दस दिन लगेंगे इस टॉपिक को। ये मैंने इसको डिटेल से लिख दिया है और ये दो तीन दिन लगे हैं, काफ़ी मेहनत से ये मैंने टॉपिक स्टार्ट तैयार किया है, क्योंकि जो आपका जो लेवल है, एक तो ये वाइस प्रिंसिपल की पोस्ट आपकी एटीन की है और एक प्रिंसिपल की नाइनटीन स्केल की सीट है और साथ lecturer की जो आपकी जो सीटें हैं, तो ये इस लेवल की सीटों के लिए आपको जो मटेरियल भी चाहिए वो भी थोड़ा सा हायर लेवल का चाहिए था, ठीक है। तो ये इस लेवल का इसलिए मैंने यहाँ पे ऐड किया, आपने परेशान नहीं होना है कि सर ने इतना हाई लेवल का मटेरियल ऐड कर दिया। तो ये वक्त की ज़रूरत है आपके fpsc में, इससे जो ना लोअर लेवल का मटीरियल नहीं आएगा। तो classroom management और discipline के हिसाब से पहले आपने डेफिनेशन याद करनी थी। ये classroom management होगी, ये यही मैंने आपको पढ़ाया, जो भी आपको बताया ये सारा लिखा हुआ है, इसको आप पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला आपको समझ आ जाएगी। उसी इस तरह इसी तरह आपकी जो discipline है ये भी मैंने आपको पढ़ा दिया। ये समरी दोनों की discipline और आपकी management में जो फ़र्क है ये आप लिखा हुआ है, इसको आप पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला समझ आ जाएगी। उसके बाद ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो हमने classroom management और discipline के हवाले से पढ़ने हैं। सबसे पहले तो हम पढ़ेंगे foundations of classroom management. Classroom management की फाउंडेशंस क्या है, बुनियाद क्या होती है, कौन सी बुनियादों पर आपने क्लासरूम की management करनी होती है। जब आपने क्लासरूम की management करनी है तो आपने कौन कौन सी चीज़ों को देखना होता है कि उसमें आपने ना बच्चे को खुश भी करना है, बच्चे का एनवायरनमेंट भी ठीक रखना है, क्लासरूम की क्लासरूम के सीटिंग अरेंजमेंट भी करना है, क्लासरूम में लर्निंग एनवायरनमेंट भी करना है, आपने टीचिंग स्ट्रेटजी भी यूज़ करनी है, बच्चों का लेवल देख के कि कौन से लेवल के बच्चों को हम पढ़ा रहे हैं, यहाँ पे हमारा जो है ना कौन सा टीचिंग मेथड जो होगा, लेक्चर मेथड इफेक्टिव होगा, यहाँ पे डिमॉन्स्ट्रेटिव मेथड होगा या ग्रुप वर्क इसमें जो होगा। तो हमने ये देखना होता है कि इसमें कौन कौन सी फाउंडेशन होंगी, कौन कौन सी बुनियादें होंगी, कौन सी बुनियाद किस किन चीज़ों की बुनियाद पे हमने क्लासरूम की management करनी है। उसके बाद जी हमने क्या करना है जी, क्रिएटिव पॉजिटिव लर्निंग एनवायरनमेंट, हमने क्लासरूम में लर्निंग एनवायरनमेंट पैदा करना होता है, ठीक है। उसके बाद बिहेवियरल थियरीज होती हैं, स्ट्रेटजीज, कि बिहेवियरल थियरीज और स्ट्रेटजीज जो है ना, जो मुख्तलिफ थ्योरीज हैं classroom management के हवाले से, what the theories है वो हमने पढ़नी है, वो मैंने नीचे लिखी हुई है, अभी आपको बताता हूँ। सिर्फ अभी आप ये पॉइंट्स नोट करते हैं जो जो हमने पॉइंट्स पढ़ने हैं, इन्हीं पॉइंट्स को इंशाअल्लाह ताला डेली हम एक एक दो दो पॉइंट्स को बड़ी ब्रीफली इसको एक्सप्लेन किया करेंगे। उसके बाद इफेक्टिव कम्युनिकेशन है कि इफेक्टिवली आप कम्युनिकेट, देखें ना कोई भी टीचर है तो उस वक्त तक वो कामयाब टीचर नहीं हो सकता जब तक वो कम्युनिकेशन अच्छी उसकी नहीं होती, जब तक जो उसके पास नॉलेज है वो कम्युनिकेट नहीं कर लेता। ना नंबर फाइव पे आपने क्लासरूम रूल्स एंड प्रोसीजर्स के हवाले से बात करनी है। नंबर सिक्स पे मोटिवेशन एंड एंगेजमेंट के हवाले से बात करनी है कि बच्चों को आपने मोटिवेट कैसे करना है और उनको क्लास में आपने ड्यूरिंग लेक्चर उनको एंगेज कैसे रखना है, आपने आप बच्चों को अपने लेक्चर के साथ बांध के कैसे रखना है, किस तरह आप कौन सा आप जो है ना तरीका, कौन सा आप प्रोसीजर फॉलो करेंगे कि सारे के सारे बच्चे जो है ना चालीस का मिनट मिनट का अगर आपका पीरियड है तो चालीस के चालीस मिनट ही बच्चे आपके साथ अटेंटिवली अटैच रहें। अच्छा, उसके सेवन जो है डिफ्रेंशिएटेड इंस्ट्रक्शंस पढ़ेंगे, हैंडलिंग चैलेंजिंग बिहेवियर्स पढ़ेंगे, कल्चरल कॉम्पिटेंस वगैरह, legal ethical consideration, parent teacher communication. ये टोटल आपके पंद्रह जो है पॉइंट्स बनते हैं, पंद्रह टॉपिक्स हमने पढ़ने हैं। तो आज जो पहला टॉपिक है ना हमारा, उसको आज हमने पढ़ना है। पहला टॉपिक है foundation of classroom management. Classroom management की फाउंडेशंस कौन कौन सी होती हैं। तो फाउंडेशन में आपके जो ये जी मैंने इसको डिटेल डिस्कशन आज की है। पहला टॉपिक आज हम पढ़ेंगे कि classroom management की फाउंडेशंस क्या है और classroom management की इंपॉर्टेंस क्या है। Classroom management अगर आप नहीं करते तो आपको क्या नुकसानात होते हैं। अगर क्लासरूम की मैनेजमेंट आप पहले कर लेते हैं, रूल्स प्रोसीजर वगैरह पहले ही आप उसमें जो है ना वो बना लेते हैं, तो आपकी क्लास में क्या इसका फ़ायदा हो सकता है। ये classroom management की इंपॉर्टेंस है, ठीक है। ये आपका डिस्क्रिप्टिव में आएगा। ये अगर आमतौर पर पूछ लेता है कि आप classroom management के ऊपर एक ऐसे लिखें, सबसे पहले ये इंट्रोडक्शन लिखा हुआ है, उसके बाद जो है ना ये सारा मैंने ऐसे लिखा हुआ है, इसको आप पढ़ेंगे तो ये जो है जी आपकी foundation of classroom management and discipline. जो classroom management की फाउंडेशन हैं वो टोटल आपकी पांच बुनियादें होती हैं। क्लासरूम को मैनेज करने के लिए, क्लासरूम को, को रूल्स आपने बनाने के लिए आपकी पांच फाउंडेशन होती हैं, पांच बुनियादें होती हैं। नंबर वन होती है थ्योरेटिकल फाउंडेशन, थ्योरीज कौन कौन सी हैं, ठीक है, ये हमारी थ्योरीज हैं। उसके बाद आपके पास है जी, ये आपके पास होता है जी, ये है जी फिलोसफिकल फाउंडेशन। फिलोसफिकल फाउंडेशन कौन कौन सी फिलासफीज़ हैं, आपने दो तीन फिलासफीज़ पढ़नी है classroom management के हवाले से। उसके बाद प्रैक्टिकल फाउंडेशन कि आपने प्रैक्टिकली आपने थ्योरीज तो पढ़ ली, फिलासफीज़ तो पढ़ ली, लेकिन आपने देखना है कि आपका जो प्रैक्टिकली जो ग्राउंड पे जिस पे आपने जाके वर्क करना है, जो जो आपको क्लासरूम आपको अलाट की गई है उसमें प्रैक्टिकली वो एप्लीकेबल भी है कि नहीं, प्रैक्टिकली फाउंडेशंस कौन कौन सी हैं, ठीक है जी। उसके बाद रिसर्च बेस्ड फाउंडेशन होती हैं कि आपने पहले रिसर्च करनी है, जो भी या या ऑलरेडी रिसर्चेज मौजूद होती हैं। आप जिस क्लास को पढ़ाने जा रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप pakistan में आप जो है ना एक नाइन्थ टेंथ की क्लास को पढ़ाने जा रहे हैं, तो नाइन्थ टेंथ की क्लास के हवाले से pakistan की जो लोकेलिटी है, pakistan के जो बच्चे हैं, pakistan के जो स्टूडेंट्स हैं, उनके हवाले से रिसर्चेज हुई हुई हैं। पहले लोगों ने रिसर्च किया हुआ है कि यहाँ पे बच्चों को कौन से मेथड की समझ आती है, यहाँ पे एटमॉस्फेयर किस तरह का होता है, क्लासरूम के अंदर आपको कौन कौन सी फैसिलिटीज़ मौजूद होती हैं। तो उन उस रिसर्च की बेस पे आपने अपनी जो है ना अब क्लासरूम की मैनेजमेंट करनी होती है। ऐसा ना हो कि आप जो है ना यूरोप की कोई फ़िलासफ़ी पढ़ें और उसके मुताबिक क्लासरूम की आप मैनेजमेंट के हवाले से आप रूल बना लें। तो यूरोप में आपको पता है वहाँ पे क्या है, वहाँ पे मौसम ठंडा है, लेकिन यहाँ पे तो गर्म मौसम है। वहाँ पे आपको मल्टीमीडिया प्रोजेक्टर भी मिल जाता है, यहाँ पे तो आपको अच्छे तरीके से वाइट बोर्ड भी नहीं मिलता। वहाँ पे आपको जो है ना स्टूडेंट जो है ना सेल्फ मोटिवेटेड मिलते हैं, यहाँ पे ऐसा कोई सीन नहीं होता। वहाँ पे जो है ना बड़े एरी और बड़े जनाब अच्छे आपको कमरे मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको जो बड़े कंजेस्टेड मिलते हैं, वहाँ पे आपको क्लासरूम जो है ना बच्चों के दस बच्चों का ना ग्रुप मिल जाएगा, यहाँ पे आपको पचास या सौ बच्चों का ग्रुप भी पढ़ाना पड़ जाएगा। मीन्स कि आपने रिसर्च बेस्ड फाउंडेशन भी रखनी है साथ, कि ऐसी classroom management करनी है कि आप जो जो रिसर्च पहले हो चुकी है कि उसके हवाले से भी। उसमें कल्चरल एंड कंसेक्चुअल जो है ना फाउंडेशन, कि आपने अपने कल्चर को भी देखना होता है कि यहाँ पे कल्चर कौन सा है, वो कल्चरल नॉर्म्स जो है ना वो भी आपने classroom management में शामिल करनी होती हैं। ये हमारी जो ना पांच थेरीज होती हैं, ठीक है जी, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल सिंपल सिंपल मैंने लिखा हुआ है, इसको आप पढ़ेंगे। और इसके अलावा जो है ना हमारे पास दो मॉडल्स हैं classroom management के मॉडल, ये बड़े इंपॉर्टेंट पूछे जाते हैं, ठीक है जी। वोंग्स प्रैग्मेटिस्ट क्लासरूम है, ठीक है जी, जो वोंग्स मॉडल है ना, सबसे पहले वोंग्स मॉडल ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या कहता है जी, वोंग कहता है जी जो आपका क्लासरूम है ना, क्लासरूम को चलाने के लिए क्लासरूम के management या आपने जो रूल्स बनाए हैं क्लासरूम के, उस पर अमल करवाने के लिए सबसे पहले आपको फ्रेंडली एटमॉस्फेयर बनाना होगा। जब तक बच्चे के माइंड में आपकी इज्जत नहीं होगी, जो भी आपने रूल्स बनाए हैं उन रूल्स की वैल्यूज़ का नहीं पता होगा, बच्चे को ये नहीं पता होगा कि ये जो सर ने कहा है या टीचर ने कहा है कि जो है ना यहाँ पे एक दूसरे के साथ आपने कोऑपरेट करना है, एक दूसरे की बात को काटना नहीं है, आपने जब भी बात करनी है हाथ खड़ा करना है, पहले परमिशन लेनी है इस क्लासरूम के अंदर आते हुए जाते हुए। मीन के जो भी अपने नॉर्म्स बनाए हैं इनका फ़ायदा क्या है। जब बच्चे को क्लासरूम नॉर्म्स का, क्लासरूम की management का फ़ायदे का पता चलेगा ना, फिर वो उसको खुश दिली से कबूल करके उस पर अमल करेगा। आप बच्चे को जो है ना जी उसको बाई फोर्स अमल नहीं करवा सकते, आप बच्चे को कोई ऐसा नहीं कर सकते कि आप जो जो, जो ना उसका दिमाग जो है उसका जो है ना दिल ना माने, ठीक है, उस वो उसका दिमाग उसको एक्सेप्ट ना करे और वो जो ना बद दिली के साथ उसको करे और उसमें जो है ना उसके नज़र में टीचर की इज्जत भी ना हो, तो फिर आप क्लासरूम की management नहीं चला सकते। यही है इसका जो ना की आपको मैंने बता दी है, बाकी आप पढ़ेंगे तो आपको समझ आ जाएगी। उसके बाद आपको बताया कैंटर्स असर्टिव discipline, जो कैंटर्स असर्टिव discipline है ना, कैंटर्स कहता है जी कि आपने अगर क्लासरूम की management या क्लासरूम के रूल्स पे अमल दरामद करवाना है तो वहाँ पे फिर आपको कंटिन्यूटी भी करना होगी। आपने ऐसा नहीं है कि एक दिन आपने क्लासरूम रूल्स रखा कि जनाब जिसने भी जो ना पानी पीने जाना है या किसी ने वाशरूम जाना है तो टीचर से पूछ के जाना है, तो दो तीन दिन तो आप अमल करवाएं, उसके बाद अमल करवाना बंद कर दें। या फिर और क्या कहता है जी कैंटर्स ये भी कहता है कि जो बंदा आपके discipline पे अमल नहीं करता तो उसको आपने जनाब बाई फोर्स अमल करवाना है। दोनों में फ़र्क समझ लें। वो क्या कहता है, वो कहता है जी वोंग्स कहता है कि आपने फ्रेंडली एटमॉस्फेयर क्रिएट करना है, बच्चों को उनको उन, उनके दिल से इज्जत करें, दिल से कदर करें उन नॉर्म्स की, वो उनको अच्छा समझते हुए करें, अपना फ़ायदा समझते हुए करें। और कैंटर्स कहता है जी नहीं, आप वो बच्चे अच्छा समझें या ना समझें, आपने क्या करना है बाई फोर्स अमल करवाना है। जो भी रूल्स आप बना लें, सेट करें रूल्स, वो आपने उनको बाई फोर्स अमल दरामद करवाना है। और बाकी ये जो आपको मैंने थेरीज बताई है ऊपर आठ दस थेरीज हैं हमारी, बिहेवियरल थेरी है, ह्यूमैनिज्म थेरी है, ये मैंने आपको जब एजुकेशन साइकोलॉजी और एजुकेशनल फिलासफी पढ़ाए थे उसमें ये सारी की सारी थेरीज हमने बड़ी डिटेल से पढ़ ली हुई हैं, ठीक है। अगर आपने पहले नहीं पढ़ी तो मैं आपको, अगर आपको चाहिए हुई तो मुझे बताइएगा, इंशाअल्लाह ताला मैं आपको व्हाट्सएप कर दूंगा। वो जो हमारी डिटेल लेक्चर्स हुए हैं ना, उनका मैं लिंक भी शेयर कर दूंगा और डिटेल इसके नोट्स भी आपको मिल जाएंगे। इसलिए मैंने थेरीज़ को यहाँ पे डिस्कस नहीं किया ताकि आपका टाइम यहाँ पे लेक्चर बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा और आपका टाइम वेस्ट होगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।